Good evening you all. So today our topic is 1905 revolution in Russia. और जैसे कि हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में कहे थे कि 1905 रिवोल्यूशन इन रसिया जो है इसको हम लोग जनरली टू पार्ट में डिवाइड करके पढ़ेंगे। तो फर्स्ट पार्ट हम लोग का डिस्कशन हो चुके हैं और ये है रिवोल्यूशन के पार्ट, ठीक है। सो हम लोगों ने पढ़े थे ब्लडी संडे के बारे में लास्ट क्लास में, ठीक है। तो ब्लडी संडे क्या है शायद आप लोग इसका बारे में लिख सकते हो अगर शॉर्ट नोट लिखने के लिए बोले तो, ठीक है। सो जैसे ही ब्लडी संडे होती है रसिया में, तो ब्लडी संडे के बाद वहाँ का पीपल जो है, रसिया का पब्लिक जो है बहुत ही नाराज़ हो जाते हैं और उसके बाद रसिया का डिफरेंट पार्ट्स में बहुत सारा ऐसा घटना होता है जो गवर्नमेंट के अगेंस्ट में गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को अटैक करना होगा, विरोध करना होगा, इस तरह का बहुत सारा घटना होते हैं। तो ये सारा ब्लडी संडे से लेकर के, ठीक है, जो ब्लडी संडे से शुरुआत हुआ और उसके बाद जितना भी इस तरह का इवेंट्स वगैरह घटना वगैरह हुआ रसिया में गवर्नमेंट के अगेंस्ट में, इस टोटल को मिलाकर के कहते हैं 1905 का रिवोल्यूशन रसिया में, ठीक है। ओके, तो ऐसे तो 1905 का रिवोल्यूशन जो है रसिया में, इसने रसिया का जो गवर्नमेंट में कोई बड़ा सा चेंजेस तो नहीं लाया है, बट फिर भी ये एक बिगिनिंग है, ठीक है, ये एक माइलस्टोन है। जैसे कि आप देखेंगे इंडिया में 1857 का जो रिवोल्ट जो है, 1857 का रिवोल्ट से इंडिया में आज़ादी तो नहीं लाए, बट 1857 का रिवोल्ट ने इंडियंस लोगों को अवेकन करने का, ठीक है, अपना जो आ, एबिलिटी जो है, ठीक है, ये पहचानने का ये एक अवसर दिया था। तो इसी तरह से ये 1905 में भी रसिया में फर्स्ट टाइम गवर्नमेंट के अगेंस्ट में एक बड़ा सा रिवोल्यूशन हुआ। तो जनता को यहाँ कुछ तो समझ में आया कि अगर हम लोग चाहे तो गवर्नमेंट को जो है चेंज कर सकते हैं, गवर्नमेंट को वहाँ से हटा सकते हैं, गवर्नमेंट को बना भी सकते हैं, हम लोग गवर्नमेंट को हटा भी सकते हैं। तो इस तरह का एक एनकरेजमेंट भी लोगों को मिला। तो ब्लडी संडे के बाद यहाँ पर जो हुआ था, strike took place all over the country, पूरा रसिया में स्ट्राइक हो रहा, ठीक है, पूरा रसिया में स्ट्राइक हुआ, यूनिवर्सिटीज़ वगैरह क्लोज डाउन हुआ, पूरा यूनिवर्सिटीज़ बंद हुआ, students stage workouts, that means students भी यहाँ पर विरोध करने लगे गवर्नमेंट का, और लॉयर्स हुआ, डॉक्टर्स हुआ, इंजीनियर्स हुआ, मिडिल क्लास हुआ, वर्कर्स हुआ, ये सब डिमांड करने लगे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का। That means अब ये लोग डिमांड करने लगे कि रसिया जो है एक ऑटोक्रेटिक रूलर से रूल न करके रसिया जो है एक पार्लियामेंट के जरिए रूल होना चाहिए, एक कॉन्स्टिट्यूशन के जरिए रूल होना चाहिए, इसीलिए एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का डिमांड ये लोग सब मिल करके किए। तो सभी का डिमांड यही था, पूरा रसिया में एक रिवोल्यूशन होने लगे। तो इसी के कारण वहाँ का जो रूलर था ज़ार T S A R pronunciation jar होता है, ठीक है, allowed the creation of an elected consultative parliament. That means अब वहाँ का जो एम्पेरर जो है, ये पोस्ट है जार जो है, ठीक है, इन्होंने अलाउ कर दिए अब कि रशिया में क्या होगा, एक पार्लियामेंट का फॉर्मेशन होगा जिसको रशियन लैंग्वेज में कहते हैं ड्यूमा, ठीक है। सो एक पार्लियामेंट फॉर्मेशन होगा और पार्लियामेंट का अकॉर्डिंग जो है कि वहाँ का राजा काम करेंगे। कहने का मतलब काम करेंगे मतलब वहाँ पर पार्लियामेंट जो है वो भी अपना सुझाव वगैरह देंगे आ, सरकार को, राजा को। तो पार्लियामेंट फॉर्मेशन के लिए फर्स्ट टाइम स्टेप लिया वहाँ का राजा ने due to the pressure from the public. Okay, But for a brief while during the revolution, there existed a large number of trade unions. और हम लोग वन स्टेप सक्सेस हुए कि पार्लियामेंट फॉर्मेशन के लिए राजा ने अलाउ कर दिया, एम्पेरर ने अलाउ कर दिया, और उसके बाद पूरा रशिया में बहुत सारा यूनियंस वगैरह, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस वगैरह फॉर्मेशन होना शुरू हो गए, ठीक है। But after 1905 most of these unions worked unofficially. But ये जो यूनियंस वगैरह जो है ज़्यादा दिन तक काम करना नहीं पाए, क्योंकि ये यूनियंस वगैरह जो है ये लोग अनऑफिशियली काम करना पड़ रहा था, क्योंकि ये सभी यूनियंस को फिर से इलीगल डिक्लेयर कर दिया गया था, ठीक है, लीगल नहीं था ये, सभी यूनियंस को इलीगल डिक्लेयर कर दिया था, अपनी अपनी पॉलिटिकल पार्टीज को भी तो इलीगल डिक्लेयर कर दिया। तो यहाँ पर इन लोगों को ऑफिशियल वे में ओपनली काम करने का कोई इजाज़त नहीं था। ओके, अब बात हुआ यहाँ पर आपका जो पार्लियामेंट का, पार्लियामेंट तो फॉर्मेशन कर दिया, बट जो वहाँ का एम्पेरर जो है इन्होंने पार्लियामेंट को डिसमिस कर दिया, पूरी तरह से ख़त्म कर दिया विद इन थ्री मंथ। सिर्फ तीन महीना ही ये पार्लियामेंट चला और तीन महीना के बाद फिर ये पार्लियामेंट को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया। तो पार्लियामेंट को क्यों ख़त्म किया फिर रसिया का जो एम्पेरर ने, तो इसका रीज़न ये है कि पार्लियामेंट रहेगा तो हो सकता है कि एम्पेरर का वर्किंग जो आपका तरीका जो होगा उसमें क्वेश्चनिंग करेंगे, ठीक है, उनका अथॉरिटी पर क्वेश्चन करेंगे। तो ये नहीं चाहते थे रसिया का एम्पेरर, दैट मीन्स रसिया का एम्पेरर नहीं चाहते थे कि उन पर कोई सवाल करे, ठीक है, दैट मीन्स उनका वर्किंग स्ट्रैटेजी पर कोई सवाल करे, उनका अथॉरिटी पर, उनका पावर पर कोई रिडक्शन हो, कोई कमी हो, ये नहीं चाहते थे, जो कि पार्लियामेंट के कारण इनको इसमें बाधा हो रहा था। सो इसीलिए ही इन्होंने क्या कर दिया, पार्लियामेंट को फिर से डिसमिस कर दिए and he change the voting laws and pack the third Duma with conservative politicians. और फिर से ड्यूमा फॉर्मेशन तो हुआ, फिर से पार्लियामेंट फॉर्मेशन तो हुआ, और वो जो पार्लियामेंट फॉर्मेशन किस बेसिस पर हुआ, अब नया पार्लियामेंट जो फॉर्मेशन हुआ ये किस बेसिस पर हुआ, ये नया पार्लियामेंट में इन्होंने टोटली लॉ वगैरह ही चेंज कर दिया कि कौन कौन लोग उस ड्यूमा का पार्लियामेंट का पार्ट बन सकते हैं, मेंबर बन सकता है। तो इन्होंने इस तरह से वहाँ पर वो इलेक्शन करवाया गया ताकि उस मेंबर जो होगा, वो पार्लियामेंट का जो मेंबर होंगे, ड्यूमा का जो मेंबर होंगे, सिर्फ और सिर्फ उन्हीं का सपोर्ट वाले लोग होंगे। दैट मीन्स एम्पेरर का ही सपोर्ट वाले लोग होंगे। और वो सभी कौन थे? कंजर्वेटिव पॉलिटिशियंस वगैरह थे। दैट मीन्स कंजर्वेटिव लोग तो चेंज नहीं चाहते, तो चेंज नहीं चाहते मीन्स कहने का मतलब राजा का सपोर्टर, एम्पेरर का सपोर्टर, एम्पेरर सिस्टम जो था वहाँ पर मोनार्कियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो था वही चलते रहे, वो इसका सपोर्ट करने वाले लोग ऐसे पॉलिटिशियंस वगैरह जो है कंजर्वेटिव पॉलिटिशियंस कहते हैं, ठीक है, जो चेंज नहीं चाहते। तो दैट मीन्स जो सिस्टम चल रहा था वहाँ पर monarchical form of government emperor system चल रहा था, उसी को कंटिन्यू करना चाहते थे, ऐसे लोगों से ही भर दिया पूरा पार्लियामेंट में। और लिबरल्स एंड रिवोल्यूशनरीज जो चेंज चाहते थे इन लोगों को उस पार्लियामेंट में जगह नहीं मिला, ठीक है। दैट मीन्स यहाँ क्या हुआ कि वो एम्पेरर ने जो पार्लियामेंट जो फॉर्मेशन किए हैं उस पार्लियामेंट में सिर्फ एक लॉलीपॉप का तरह काम कर रहा है कि देखने में पार्लियामेंट है बट वहाँ पर सभी किनका लोग है, वही एम्पेरर का लोग है। सो आज के लिए इतना ही। Next topic will discuss the next day. Thank you.